अस्सलाम वालेकुम। In this video we will discuss criminology. Topic है हमारे पास Crime Criminality Theoretical Perspectives क्या है, क्रिमिनल बिहेवियर का जो एक्सप्लेनेशन देता है कि किसी भी क्राइम के कमिट होने के पीछे वजह क्या है, क्रिमिनल बिहेवियर किसी भी क्रिमिनल में है तो उसकी वजह क्या है, कौन कौन से फैक्टर्स इन्वॉल्व होते हैं, कौन से एस्पेक्ट हैं जिनकी वजह से क्रिमिनल बिहेवियर डिवेल्प होता है, तो ये सब हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले ये है कि क्राइम क्या है, क्रिमिनल्स क्या है। तो क्राइम को हम बहुत ही सिंपल फॉर्म में कहते हैं कि an act or omission which is forbidden by law, तो that is a crime. तो इसी तरह क्रिमिनल क्या है, क्रिमिनल्स कौन होते हैं, जो पर्सन कोई भी क्राइम कमिट करते हैं, हु वॉयलेट्स द लॉ, तो कहा जाता है कि these persons are criminals. अब क्राइम में हम देख चुके हैं कि कोई भी ऐसा एक्ट या ऐसा ओमिशन जो लॉ ने फॉरबिड किया हो या सोसाइटी के मॉरल वैल्यूज़ के अगेंस्ट हो, जब वो कोई भी पर्सन वो एक्ट करता है तो कहा जाता है कि इसने क्राइम कमिट किया। अब ये जो इलीगल एक्ट होता है इसकी पनिशमेंट दी गई जाती है by the government, by the authorities. तो जो पर्सन ये लॉ ब्रेक करते हैं या सोसाइटी के मॉरल वैल्यूज़ ब्रेक करते हैं, जो जिनमें बताया जाता है कि आपने सोसाइटी में बिहेव क्या कैसे करना है, कौन से काम करने हैं, कौन से काम नहीं करने, तो जब इन सब चीज़ों के अगेंस्ट चल के कोई पर्सन करता है कोई काम और ये साबित हो जाता है कि इस पर्सन ने ये एक्ट किया है जो कि इस स्पेसिफिक सोसाइटी में क्राइम है और इसकी पनिशमेंट दी गई है, तो फिर उसको पनिश कर दिया जाता है अकॉर्डिंग टू जो भी पनिशमेंट लॉ में दी गई है। अब यहाँ पे ये देखा जाता है कि हर स्टेट का अपना लॉज हैं, हर सोसाइटी के अपने लॉज हैं, उनमें बताया गया कि कौन सा एक्ट जो है वो क्राइम है, कौन सा नहीं। जैसे कि अब पाकिस्तान में ड्रिंकिंग करना इलीगल एक्ट है, लेकिन बाहर की कंट्रीज़ में आप जाएंगे तो मोस्टली जो कंट्रीज़ हैं उनमें ड्रिंकिंग अलाउड है। इसी तरह कि ये सोसाइटी में डिसाइड करती है, आपका माशरा डिसाइड करता है, आपकी स्टेट डिसाइड करती है कि कौन सा एक्ट जो है वो क्राइम है और कौन सा एक्ट क्राइम नहीं है। अब ये जो क्राइम कमिट होते हैं, जो क्रिमिनल बिहेवियर है, इसको असेस करने के लिए डिफरेंट थ्योरीज दी गई हैं, जो कि हर थ्योरी अपने उनके हाइपोथेसिस हैं, फिर उसमें उन्होंने एविडेंस के साथ उन हाइपोथेसिस को प्रूव किया है, और वो थ्योरीज जो हैं वो बताती हैं कि कौन कौन से फैक्टर्स जो हैं इन्वॉल्व होते हैं किसी भी पर्सन के क्रिमिनल बनने के पीछे या उसमें क्रिमिनल बिहेवियर के डेवलप होने के पीछे।
तो इन थेरीज़ में आ जाते हैं हम जो पढ़ेंगे Biological Theories हैं, Psychological Theories हैं, Sociological Theories हैं, तो ये हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि Biological Theories जो crime की हैं वो क्या कहती हैं। अब ये जो Biological Theories हैं ये कहती हैं कि कोई भी पर्सन जो है उसमें जब क्रिमिनल बिहेवियर डेवलप होता है तो ये सारा डिपेंड करता है उसकी Biological नेचर पे। अब ये ज़ोर देती हैं कि जो crime कमिट होता है या किसी इंडिविजुअल में ये पोटेंशियल पाया जाता है कि he is inclined towards the crime या इलीगल बिहेवियर्स या इलीगल एक्ट्स की तरफ उस वो ज़्यादा माइल होता है, तो उसके पीछे वो वजह बताते हैं कि इसकी जीन्स इन्वॉल्व होती हैं, हार्मोनल लेवल जो है वो रीज़न होता है और न्यूरोलॉजिकल फैक्टर्स जो हैं वो इन्वॉल्व होते हैं किसी भी पर्सन के बिहेवियर में कि जो उसमें ज़्यादा वो पोटेंशियल पाया जाता है crime कमिट करने का। अब यहाँ पे ये कहते हैं कि लेकिन आगे कुछ फैक्टर्स हैं वो कहते हैं कि कोई भी पर्सन जो है वो क्रिमिनल पैदा नहीं होता, लेकिन उसमें क्रिमिनल इंटेंसिटी ज़्यादा पाई जाती है दूसरे लोगों की निस्बत, और वो आ, उसके जीन्स में उसके हार्मोनल फैक्टर्स जो होते हैं ये सारी उसकी न्यूरोलॉजिकल फैक्टर्स जो होते हैं ये वजह बनते हैं। अब ये कैसे वजह बनते हैं कि किसी भी पर्सन में ये उसकी जो जीन्स होते हैं, हार्मोन्स, उसमें एग्रेशन पैदा कर देते हैं, इम्पल्सिव बिहेवियर पैदा कर देते हैं, फिर उसमें रिस्क टेकिंग उन लोगों में ज़्यादा होता है, उन्हें डर नहीं लगता किसी भी चीज़ से। तो ये तमाम चीज़ें जो हैं ये कहा जाता है कि these are biological theories of crime. अब Biological Theories of Crime में हम देखते हैं कि मॉडर्न थेरीज़ जो हैं वो क्या है कहती हैं। अब मॉडर्न Biological Theories जो हैं ये फोकस करती हैं कि न्यूरोलॉजिकल फैक्टर्स और जेनेटिक कंपोनेंट्स जो हैं ये रीज़न होती हैं किसी भी पर्सन के क्रिमिनल माइंडेड होने के पीछे या उसमें जो क्रिमिनल बिहेवियर डेवलप होता है उसके पीछे। अब यहाँ पे वो कहते हैं कि इसके साथ साथ बायो सोशल व्यूज़ जो हैं वो भी बहुत इम्पोर्टेंट है जो डिसाइड करते हैं किसी भी पर्सन के क्रिमिनल बिहेवियर को। अब न्यूरोलॉजिकल थेरीज जो हैं इनको हम देखते हैं, इसमें वो कहते हैं कि ये बेस करती हैं न्यूरोलॉजिकल जो थेरीज हैं crime की, ये बेस करती हैं न्यूरोलॉजिकल स्ट्रक्चर और प्रोसेस पे। अब न्यूरोलॉजिकल स्ट्रक्चर और प्रोसेस पे ये कैसे डिपेंड करती हैं कि ये डिसाइड करते हैं किसी भी पर्सन का जो क्रिमिनल बिहेवियर है वो। इसमें क्या होता है, अब इन थेरीज़ में वो कहते हैं कि जब भी किसी भी पर्सन के जो न्यूरोट्रांसमीटर्स होते हैं उनका लेवल जो है वो ट्रैक किया जाता है। इसकी एग्जांपल में आ जाता है serotonin और dopamine, ये देखा जाता है उस पर्सन में, उसके लेवल्स देखे जाते हैं। फिर उन जो ये न्यूरोट्रांसमीटर्स का लेवल है उनसे आगे कंक्लूजन निकाला जाता है कि इस पर्सन में कितनी क्रिमिनल इंटेंसिटी मौजूद है। अब dopamine क्या है कि ये एक न्यूरोट्रांसमीटर, एक कंपोनेंट है जो कि रिस्पॉन्सिबल होता है किसी भी पर्सन के यूफोरिक फीलिंग्स के लिए, यानी उसमें प्लेजर एक्टिविटीज़ जितनी भी होती हैं या जो खुशी देने वाला इसको हम हार्मोन कहते हैं, तो इसमें अगर हाई कंसंट्रेशन dopamine की होगी किसी भी पर्सन में तो वो आगे चल के उसमें एग्रेसिव बिहेवियर पैदा कर देती है। उसमें असेस करने की जो पार होती है वो कम हो जाती है रिस्क फैक्टर को देखने की के, और उसमें सुसाइडल जो इंटेंसिटी है वो ज़्यादा बढ़ जाती है। अब ये ड्रग्स वगैरह का जो पर्सन यूज़ करते हैं उनका भी dopamine लेवल हाई हो जाता है, वो लोग भी आगे चल के एग्रेसिव बिहेवियर शो करते हैं या उनसे क्रिमिनल एक्ट हो जाते हैं due to this neurotransmitter component. Next हमारे पास आ जाता है कि serotonin. अब serotonin जो है ये भी एक ब्रेन जो है वो रेगुलेट करता है serotonin बॉडी में, और ये हमारा मूड जो है वो उसको ये रेगुलेट करते हैं। वो ये ऐसा केमिकल है जिसके बारे में कहा जाता है कि feel good natural body's natural feel good chemical है। अब serotonin क्या करता है कि इसका फोकस हो, ये किसी भी इंसान में एक फोकस पैदा करता है। अगर इसका serotonin का लेवल जो है वो नॉर्मल है तो वो उस पर्सन का फोकस ज़्यादा होगा, इमोशनली वो स्टेबल होगा, हैप्पियर होगा, काम होगा। और लेकिन अगर serotonin का लेवल जो है वो लो है तो फिर उस पर्सन में क्या है कि डिप्रेशन पैदा होगा, एंग्जाइटी पैदा हो जाएगी, तो वो पर्सन ज़्यादा आगे चल के अपने आप को एक वो डिप्रेस फील करता है, उसमें वो रिस्क फैक्टर बढ़ जाते हैं कि वो अपने आप को नुकसान पहुंचाए या अपने इर्द गिर्द के लोगों को नुकसान पहुंचाए। अब ये serotonin और dopamine का लेवल जो है ये किसी भी पर्सन में अगर ज़्यादा होगा या कम होगा तो वो उसमें एंटी social behaviour जो है वो डेवलप कर देता है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है cortisol लेवल। अब ये क्या है कि ये किसी भी पर्सन में जो स्ट्रेस रेगुलेटिंग हार्मोन ये होता है, ठीक है। अब इसका लेवल अगर ज़्यादा होगा तो फिर क्या है, उस पर्सन में एग्रेसिव बिहेवियर डेवलप हो जाता है बहुत ज़्यादा और ये ये उस पर्सन को ले जाता है टुवर्ड्स the stress और फिर उसमें बहुत ज़्यादा कम अवेयरनेस पैदा हो जाती है कि वो आगे चल के नताइज को परख सके, जान सके। अब अगर ये यहाँ पे फिर आगे जेंडर्स पे बेस करके इसका जो लेवल है अगर वो ज़्यादा होगा मेल्स में तो मेल जो है वो ज़्यादा बिहेवियर, वायलेंट बिहेवियर शो करते हैं देन फीमेल। तो इस उनमें ज़्यादा इंटेंसिटी पाई जाती है कि वो सोसाइटी के अगेंस्ट जाए, एंटी सोशल एक्टिविटीज़ करें और एग्रेशन शो करें। अब क्या है कि ये जो जीन्स है इनका इफ़ेक्ट, जेनेटिक इफ़ेक्ट जो होता है किसी भी पर्सन में उसका जो क्रिमिनल बिहेवियर होता है, एंटी social behaviour होता है, उसके पीछे एक ये बहुत बड़ी रीज़न होती है। अब एंटी सोशल पर्सनैलिटी डिसऑर्डर जो है यही हार्मोन्स का इम्बैलेंस, न्यूरोट्रांसमीटर लेवल्स का इम्बैलेंस, तो ये उसके पीछे केमिकल इम्बैलेंस जो है ये उसके पीछे बहुत बड़ी वजह होती है किसी भी पर्सन में एंटी सोशल बिहेवियर की डेवलपमेंट में। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है Psychological Theories. अब Psychological Theories जो हैं ये जितनी भी हैं ये बेस करती हैं इस आइडिया पे कि एक पर्सन का जो ह्यूमन बिहेवियर है वो बताती हैं, उसी पे उसके फैक्ट पे ये बेस करती हैं। जितनी भी इसकी theories हैं ये डिस्क्राइब करती हैं कि जो ह्यूमन के डिफरेंट बिहेवियर्स होते हैं उनको, या फिर उन बिहेवियर्स को और उनके पीछे जो पास्ट हिस्ट्री गुजर गई है उनको देखते हुए ये प्रिडिक्ट करती हैं उनका फ्यूचर बिहेवियर। तो अब ये Psychological Theory कहती है कि क्रिमिनल बिहेवियर जो है किसी भी पर्सन के thinking process, different thinking process का एक नतीजा होता है। यानी अगर कोई पर्सन मुसलसल नेगेटिव सोच रहा है, एक ऐसे इन्वायरमेंट में रह रहा है जहाँ उसे नेगेटिव बातें, नेगेटिव बिहेवियर ही फीड किया जा रहा है, तो फिर वो आगे चल के उसमें इंटेंसिटी ज़्यादा हो जाती है, पोटेंशियल ज़्यादा हो जाता है कोई भी crime कमिट करने का। तो यहाँ पे क्या है, ये Psychological Theory कहती है कि कोई भी पर्सन जो है उसकी जो थॉट्स हैं, उसकी जो फीलिंग्स हैं, वो डिक्टेट करती हैं उस पर्सन के एक्शंस को कि उसने आगे चल के वो क्या काम करेगा, या उसको बताती हैं, उसकी थिंकिंग बताती हैं कि उसने कौन सा बिहेवियर चूज़ करना है। अब इन Psychological Theories में ये बेस करती हैं कि कोई भी failure in the psychological development, फिर learned behaviour of aggression and violence जो है वो उस पर ये बेस करती हैं। इनहेरिटेड पर्सनैलिटी ट्रेट्स जो हैं उस पर ये बेस करती हैं। फिर आगे है psychodynamic theory, behavioural theory, cognitive theory, तो हम इनको डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले हमारे पास आता है कि Psychodynamic Theory क्या कहती है।
अब Psychodynamic Theory में एक सिगमंड फ्रॉइड एक साइकोलॉजिस्ट था, वो कहते हैं कि उसने क्लेम किया, वो कहता है कि इंस्टिंक्चुअल ड्राइव्स जो होते हैं ये हर पर्सन के अलग होते हैं और वो डिमांड करते हैं सेटिस्फेक्शन, यानी हर पर्सन का अपना गोल होता है, उसका अपना माइंड सेट होता है, उसने अपनी लाइफ में बताया होता है कि मैंने ये काम करने हैं, ये अचीव करना है। तो फिर जो आ, मतलब उसके अंदर एक जैसे कह लें कि ख्वाहिशात पैदा होती हैं कि हमने हमें ये ये चीज़ें चाहिए अपने लिए या सर्वाइवल के लिए। तो फिर इन सारे जितने भी ये इंस्टिंक्चुअल ड्राइव्स होते हैं इनको कंट्रोल क्या चीज़ करती है कि मॉरल एथिकल कोड्स जो होते हैं वो इन ड्राइव्स को कंट्रोल करते हैं। अब ये मॉरल एथिकल कोड्स क्या कहलाते हैं? Super ego. अब कोई भी अडल्ट पर्सन जितने भी होते हैं वो आगे चल के उनमें एक ईगो, एक रैशनल पर्सनैलिटी डेवलप हो जाती है। अब सिगमंड फ्रॉइड कहता है कि जब इन तमाम का ये instinctual drives, super ego, ego, इन सब का जो कॉन्फ्लिक्ट है that is a criminal behaviour. वो कहता है जब सुपर ईगो की यानी आपके मॉरल एथिकल कोड्स जो आपकी ड्राइव्स को कंट्रोल करते हैं उनका जब फेलियर होगा तो वो फिर क्या डेवलप करेगा? क्रिमिनल बिहेवियर डेवलप करेगा किसी भी पर्सन में। तो कहता है इन चीज़ों का जो तजाद है, जो कॉन्फ्लिक्ट है, ये आगे चलकर किसी भी पर्सन में प्रॉब्लमेटिक बिहेवियर डेवलप करता है, उसके अंदर delinquency पैदा करता है, यानी वो आगे चल के उसमें इंटेंसिटी पोटेंशियल बहुत बढ़ जाता है कि वो कोई भी crime कमिट करे। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है Behavioral Theory. अब इस थ्योरी में वो कहते हैं कि ह्यूमन बिहेवियर जो है ये रिवॉल्व करता है अराउंड दी एक्सपीरियंसेस, यानी हम कोई काम करते हैं, अगर हमें उस काम करने पे शाबाश दी जाती है और हमें अप्रिशिएट किया जाता है, हमारे इर्द गिर्द लोग जो मौजूद हैं वो उसको अप्रिशिएट करते हैं, तो हम आगे चल के वो काम और ज़्यादा करते हैं और ज़्यादा इंटेंसिटी से करते हैं, हम हमें ख्वाहिश पैदा हो जाती है वो काम बार बार करने की। लेकिन अगर कोई काम किया जाता है उसके बारे में हमें पनिश किया जाता है, रोका जाता है, बुरा भला कहा जाता है, तो फिर हमें वो पैदा हो जाता है एक कि हमने ये काम नहीं करना, ठीक है। तो ये हमारे डिफरेंट एक्सपीरियंसेस होते हैं, सोशल बिहेवियर्स होते हैं जो डिसाइड करते हैं कि किसी भी पर्सन का ने आगे चल के क्या काम करना है, उसके एक्ट को, उसकी थिंकिंग को, थॉट्स को वो डिसाइड करते हैं। अगर एक पर्सन जो है वो crime कमिट कर रहा है तो उसको माफ़ कर दिया जाता है या उस crime कमिट करने पे उसे इनाम दिया जाता है, तो फिर क्या है कि वो पर्सन उस बिहेवियर में इंगेज हो जाता है, आगे चल के वो क्रिमिनल बिहेवियर बार बार करता रहता है। तो यहाँ पे फिर कहा जाता है कि ये Behavioral Theory कहती है कि हमारा जो इर्द गिर्द हमारे सोसाइटी का बिहेवियर है वो डिसाइड करता है कि किसी भी पर्सन में कौन सा पोटेंशियल ज़्यादा पाया जाता है, crime कमिट करने का पोटेंशियल ज़्यादा है या अच्छे काम करने का पोटेंशियल ज़्यादा है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है Cognitive Theory. अब इस थ्योरी में क्या है कि ये ये कहती है, ये फोकस करती है कि लोग जो हैं वो वर्ल्ड को परसीव कैसे करते हैं, वो कैसे देखते हैं, और फिर उससे वो अपने एक्शन, अपनी थॉट्स, अपने इमोशंस जो हैं वो गवर्न करते हैं। अब Cognitive Theory में ये कहा जाता है कि ये एक मॉरल डेवलपमेंट है। इसके तीन लेवल्स होते हैं कि पहला है प्री कन्वेंशनल लेवल। इसमें क्या है कि जो बच्चे हैं उनका बारे में ये कहते हैं कि वो लर्न करते हैं from the consequences of their action, कि उन्होंने कौन सा काम किया है तो उस पर उन्हें शाबाश दी गई है, कौन सा काम किया है तो उस पर उन्हें डांटा गया, गुस्से हुए हैं लोग, या कौन से काम का उन्हें रिवार्ड मिला है, कौन से काम पे उन्हें सज़ा मिली है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये डिसाइड करती हैं। अब यहाँ से फिर नेक्स्ट लेवल हमारे पास आ जाता है कन्वेंशनल लेवल। ये टीन एज होती है, यंग अडल्ट्स होते हैं। इसमें क्या होता है कि सोसाइटी का बिहेवियर वो ये देखते हैं, व्यू करना शुरू करते हैं, यानी और अपनी एक्सपेक्टेशंस जो उनकी हैं सोसाइटी से या सोसाइटी की उनसे, तो उस पर वो डिसाइड करना शुरू करते हैं अपना बिहेवियर। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है पोस्ट कन्वेंशनल लेवल। ये पोस्ट कन्वेंशनल लेवल जो है ये over the age of twenty है। इसमें क्या है कि लोग फोकस करना शुरू कर देते हैं, इर्द गिर्द देखना शुरू कर देते हैं, जो सोसाइटी की वैल्यूज़ हैं, जो मॉरल हैं, जो रूल्स हैं, उनको जज करना शुरू कर देते हैं और उसके अकॉर्डिंग वो अपना बिहेवियर जो है वो डेवलप करना शुरू करते हैं। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है कि ये Social Disorganization theory है, Strain theory है, Social Control theory है, Learning theory है, Labeling Theory है, फिर Islamic perspective क्या है, तो ये हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हमारे पास आ जाता है कि Social Disorganization theory. अब ये सोशल डिसऑर्गेनाइजेशन जो है ये डिफरेंट इसमें वेरिएबल्स हैं, जैसे कि रेजिडेंशियल इंस्टेबिलिटी है, एथनिक डाइवर्सिटी है, फैमिली डिसरप्शन है, फिर इकोनॉमिक स्टेटस है, पॉपुलेशन का साइज़, डेंसिटी वो डिसाइड करती है, ठीक है, अर्बन एरियाज़ में है, रूरल एरियाज़ में है, पढ़े लिखे लोगों में है, कौन से लोगों में है, तो ये कौन सी सोसाइटी में है, तो ये तमाम फैक्टर्स जो हैं ये डिसाइड करते हैं किसी भी पर्सन के बिहेवियर को। अब यहाँ पे वो कहता है कि अगर कोई पर्सन उसको जुवेनाइल है फ्रॉम his childhood वो देख रहा है वायलेंस देख रहा है या उसको मारा पीटा जा रहा है या उसके इर्द गिर्द लोग आपस में मार रहे हैं, पीट रहे हैं, एक दूसरे को डोमेस्टिक वायलेंस हो रहा है, तो वो उसके ऊपर बहुत ज़्यादा ये चीज़ें इफ़ेक्ट करती हैं और उसमें क्रिमिनल बिहेवियर पैदा हो जाता है। इसी तरह एथनिक डाइवर्सिटी जो है वो भी एक पर्सन के क्रिमिनल बिहेवियर पे इफ़ेक्ट करती है। फिर फैमिली डिसरप्शन जो है, जैसे ब्रोकन फैमिलीज़ हैं या फिर ऐसे पर्सन जो डिस्टर्ब फैमिलीज से होते हैं तो उनमें बहुत ज़्यादा ये चीज़ें क्रिमिनल बिहेवियर और crime कमिट करने का पोटेंशियल उनमें बढ़ जाता है। तो ये इन लोगों में या फिर पेरेंट्स जो हैं वो अगर अपने बच्चों को मुसलसल निगलेक्ट कर रहे हैं, टाइम नहीं दे रहे हैं, उन्हें प्रॉपर उनकी जो ज़रूरियात हैं वो पूरी नहीं कर रहे हैं, तो किसी तरह मतलब अपने बच्चों को वो उनकी सही तरह केटर नहीं कर रहे, उन्हें उनके केयर नहीं कर रहे, तो फिर ये चीज़ें आगे चल के उस बच्चे में डेवलप करती हैं क्रिमिनल बिहेवियर को। फिर इकोनॉमिक स्टेटस जो है वो आ जाता है, वो डिसाइड करता है, यानी अगर एक पर्सन जो है वो बहुत गरीब फैमिली से है लेकिन उसके इर्द गिर्द लोग बहुत ज़्यादा अमीर हैं, बहुत ज़्यादा उसके साथ के बच्चे जो हैं या उसके साथ की उसके एज फेलोज़ जो हैं, और फिर वो उसमें मुसलसल एहसास कमतरी पैदा होता जाता है और ये आगे चल कर उसमें क्रिमिनल बिहेवियर डेवलप करता है। फिर पॉपुलेशन जो है ये भी एक बहुत बड़ी वजह है किसी भी क्रिमिनल बिहेवियर के डेवलप होने में या crime क्रिमिनल्स के, के ज़्यादा तादाद पैदा होने में। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है Strain theory. अब ये Strain theory जो है ये क्या कर कहती है कि जो सर्टन स्ट्रेन्स होती हैं, स्ट्रेस होती हैं, ये किसी भी पर्सन में crime कमिट करने की इंटेंसिटी बढ़ा देती हैं। अब ये स्ट्रेन्स जो हैं ये नेगेटिव इमोशन, फ्रस्ट्रेशन पैदा करती हैं, एंगर पैदा करती हैं, प्रेशर आ रहा है किसी भी पर्सन पे सोसाइटी की तरफ से कि आपने ये काम करना है, इतने आ, मतलब उसको बहुत ज़्यादा प्रेशराइज़ किया जा रहा है, उसे मजबूर किया जा रहा है, या फिर किसी भी पर्सन जो है उसके गोल्स हैं वो अचीव नहीं कर सकता, ठीक है, वो ज़्यादा पैसा चाहता है अपने आप को ज़्यादा अच्छे तरीके से आ, मतलब सोसाइटी का जो एक इकोनॉमिक प्रेशर होता है उसके अकॉर्डिंग वो अपने आप को ढालना चाहता है, तो फिर वो क्या करता है कि क्रिमिनल बिहेवियर्स में इन्वॉल्व हो जाता है, जैसे कि ड्रग सेलिंग शुरू कर देता है या प्रोस्टिट्यूशन शुरू कर देता है कि वो अपनी फाइनेंशियल सिक्योरिटी को श्योर कर सके। So these are all factors जो कि इन्वॉल्व होते हैं किसी भी पर्सन में बिहेवियर, जो क्रिमिनल बिहेवियर है वो डेवलप करने में।
नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है Social Control theory. अब Social Control theory क्या है कि ये जस्टिफिकेशन देती है कि लोग जो हैं वो क्यों जो रूल्स हैं वो ओबे करते हैं। अब Social Control theory में जो ह्यूमन नेचर है ये इसके ये इंक्लूड होता है कि उसमें जो कंसेप्ट है फ्री विल का या या उनमें चॉइस पैदा होती है कि आप मतलब को, कोई भी काम करने की उनको चॉइस दी जाती है, कैपेसिटी होती है कि वो डिसाइड कर सकें कि उन्होंने क्या काम करना है क्या नहीं करना। फिर ये Social Control theory जो है ये किसी भी पर्सन में सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी पैदा कर देती है उसके बिहेवियर में, यानी कि जो हमारे सोशल मॉरल्स होते हैं, नॉर्म्स होते हैं, वो किसी भी पर्सन के बिहेवियर को कंट्रोल करते हैं, यानी उन्हें बताते हैं कि आपने ये काम करना है, ये काम नहीं करना। तो ये सारी जो बिहेवियर होता है सोसाइटी का और ये कंट्रोल होता है वो उस पर्सन को मजबूर करता है कि वो ओबे करें जितने भी रूल्स हैं उनको, ताकि वो हैप्पीली उस सोसाइटी में रह सके। लेकिन अगर आ, आ, किसी पर्सन में कोई क्रिमिनल बिहेवियर पाया जाता है या crime कमिट करने की इंटेंसिटी ज़्यादा है तो वो इन इस कंट्रोल से हट कर अपने लिए डिसाइड कर लेता है कि मैंने ये काम करना है, ये crime कमिट करना है, ये crime कमिट नहीं करना। अब इस Social Control theory में क्या है कि पर्सन जो है, जैसे कि कोई इंस्टीट्यूशन में है तो वो इंस्टीट्यूशन के रूल्स हैं वो उनको फॉलो कर रहा है, उनको ओबे कर रहा है, ठीक है। स्कूल में है, किसी वर्क प्लेस में है, किसी आ, अपनी रिलीजियस प्लेस में, अपनी फैमिली के अंदर है, तो उनके जो स्पेसिफिक रूल्स हैं, जो उनके मॉरल्स हैं, जो उन्होंने डिसाइड किए हैं, तो वो पर्सन उनको फॉलो कर रहा है। अब यहाँ पे उसकी जो इंटेंसिटी है, उस पर्सन का जो पोटेंशियल है उन रूल्स को फॉलो करने का, तो उससे डिसाइड किया जाता है कि उसमें क्रिमिनल बिहेवियर है या नहीं है। जैसे कि अगर वो दूसरों से बहुत ज़्यादा अटैच है तो फिर क्या है कि उसमें ज़्यादा वो होता है कि उनके रूल्स को फॉलो करें, यानी अगर आप अपने इंस्टीट्यूशन से प्यार करते हैं तो आप उसके रूल्स फॉलो करेंगे। इसी तरह जो सोसाइटी का टिपिकल बिहेवियर होता है वो डिसाइड करता है। फिर एक वैल्यू सिस्टम, जो बेसिक वैल्यू सिस्टम है उस पर यकीन कितना है किसी पर्सन का, तो वो डिसाइड करता है। तो ये सारे फैक्टर्स जो हैं ये डिसाइड करते हैं कि कौन सा पर्सन किस हद तक कोई crime कमिट करने की इंटेंसिटी रखता है या नहीं रखता, कोई किस हद तक वो इन रूल्स को ओबे करता है, इन कंट्रोल रूल्स को जो लॉज हैं, या उनके अगेंस्ट बगावत करता है और crime कमिट करता है।
अब हमारे पास नेक्स्ट आ जाता है Learning theory. अब Learning theory में क्या है कि ये सोशल Learning theory ये कहती है कि लोग जो हैं वो अपने इर्द गिर्द के जो बिहेवियर होता है, जो लोग काम कर रहे होते हैं उनको देख के उसकी नकल करते हैं, उससे सीखते हैं। यानी अगर एक पर्सन है वो क्रिमिनल्स के अंदर रह रहा है, उसने पहले कभी कोई crime कमिट नहीं किया, लेकिन वो उनको मुसलसल देख रहा है crime कमिट करते हुए, तो उसमें पोटेंशियल पैदा हो जाता है, उसमें ख्वाहिश पैदा हो जाती है, वो crime करना चाहता है या crime करने लग जाता है, उसमें मोटिवेशन आ जाती है, टेंडेंसी पैदा हो जाती है कोई भी आ, काम करने की। तो ये Learning theory क्या कहती है कि कोई भी पर्सन बाय बर्थ जो है ये क्रिमिनल नहीं होता, बल्कि ये इर्द गिर्द के लोगों को, मुख्तलिफ़ एक्सपीरियंसेस को देख के, लोगों का बिहेवियर देख के, सोसाइटी का बिहेवियर देख के ये सीखना शुरू हो जाता है कि उसने कौन सा काम करना है, कौन सा काम नहीं करना। अगर वो crime को बहुत ज़्यादा वो हाईलाइट करके अच्छा करके दिखाया जा रहा है और उसका रिवार्ड बहुत बड़ा है, और इसी तरह अगर एक सीधे रास्ते पे चल के और उसका रिवार्ड कम है, तो मतलब ये चीज़ें उस के माइंड पे इफ़ेक्ट करती हैं। तो अगर उसको लगता है कि crime कमिट करने से वो ज़्यादा रिवॉर्ड ले सकता है तो वो crime कमिट करना शुरू कर देता है। लेकिन अगर उसे लगता है कि अब सीधे रास्ते पे जाके वो ज़्यादा रिवॉर्ड ले सकता है तो फिर वो करना शुरू कर देता है। यानी ये आपका social behaviour जो है, आपकी सोसाइटी, आपके लोगों का बिहेवियर ये डिसाइड करता है, और वहाँ से पर्सन जो है ये लर्न करना शुरू हो जाते हैं कि इन्होंने आगे चल के क्या करना है। अब जब crime कमिट किया जाता है तो ये क्या होता है, ये सोशल लॉज जो हैं उनको ये वॉयलेट करता है, जो सोशल नॉर्म्स हैं, रूल्स हैं, ये उनको वॉयलेट जब कोई पर्सन करता है तो फिर कहा जाता है कि उसने crime कमिट किया है। नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है Labeling Theory. अब Labeling Theory में क्या है कि कोई पर्सन अगर उसने कभी कोई गलत काम कर लिया है या उसने कोई रूल ब्रेक कर लिया या कोई छोटा सा काम भी उसने ऐसा कर लिया है जो कि बुरा समझा जाता है, तो उस पर अगर आप लेबल लगा देंगे कि ये पर्सन है ही बुरा, he is a trouble maker, तो वो अपने आप को उस चीज़ पे एक्सेप्ट कर लेता है। वो कह लेता है कि ठीक है, मैं तो हूँ ही ट्रबल मेकर, मैं हूँ ही बुरा, मैं हूँ ही गलत। तो फिर वहाँ से वो क्या करता है कि वो अपने आप को जस्टिफिकेशन दे लेता है वो गलत काम करने की, और उस पर वो चल पड़ता है। अब इसमें ये कहते हैं कि अगर आप किसी पर्सन को आ, कोई काम वो गलत करता है, आप उसको ये कहते हैं कि ठीक है आपसे गलती हो गई है, आगे चल के आप नहीं करें, आपने ऐसे करना, मतलब उसको एक पॉजिटिव तरीके से आप उसको समझाते हैं, तो फिर क्या है कि वो पर्सन उस गलती से अपने आप को निकाल के तो आगे पॉजिटिव बिहेवियर शुरू करता है। लेकिन अगर आप लेबलिंग कर देंगे कि ये पर्सन गलत है तो फिर वो उस पर्सन में डेवलप हो जाती है इंटेंसिटी पोटेंशियल crime कमिट करने की। वो अपना जो लेबल होता है वो कि ये क्रिमिनल है, वो अपने आप को एक्सेप्ट कर लेता है। जैसे कि अब अगर क्लास स्टूडेंट्स हैं बैठे हैं, उनमें एक बच्चा है वो शरारतें ज़्यादा करता है या वो तंग करता है या कोई ऐसा काम करता है जो मना किया गया स्कूल में या काम पढ़ के नहीं आता, अब टीचर उस पर लेबल लगा दे कि ये स्टूडेंट है या सब, फिर सारे स्टूडेंट उसको ट्रीट वैसा करना शुरू कर दें, तो फिर क्या है कि उस बच्चे में ये बिहेवियर पैदा हो जाता है कि मैं हूँ ही ऐसा और मैंने ऐसे ही करना है। यानी अगर वो एक दो दफ़ा काम करके नहीं आया तो उस पर लेबलिंग हो गई है, वो एक्सेप्ट कर लेता है कि मैं नालायक हूँ, मैं मैंने पढ़ना ही नहीं है। तो ये है Labeling Theory. नेक्स्ट हमारे पास आ जाता है कॉन्फ्लिक्ट थियरी। अब कॉन्फ्लिक्ट थियरी में क्या है कि ये डिफरेंट सोसाइटी के, रिलीजियस के, जेंडर के, रेस के, क्लास के कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं जो कि किसी भी पर्सन में टेंडेंसी पैदा करते हैं या उसका बिहेवियर डिसाइड करते हैं कि उसने आगे चल के क्या करना है, उसने crime कमिट करना है या उसने एक सीधे रास्ते पे चलना है। So this is a conflict theory. So this is end of my video. Please subscribe my channel. Thank you so much. Allah Hafiz.